हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग नरेशन से रिलेटेड कुछ टॉपिक को समझेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक, और नरेशन होता क्या है ये हम लोग आज समझेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले नरेशन। तो नरेशन एक तरह का वे है जिससे कि हम कोई भी व्यक्ति कुछ बोलता है उसको हम लोग नरेट कर पाते हैं। नरेट करना यानी कि बोलना। ओके, कोई बोल रहा है, कोई स्पीकर है, कुछ बोल रहा है, उसको हम लोग अपने दिमाग में कोट करके रखें या उसको नरेट करें किसी के सामने, उसको बोले किसी के सामने, वो होता है नरेशन। अब हम इसको नरेट कर सकते हैं दो तरह से, यानी कि नरेशन का टाइप दो ठो होता है, डायरेक्ट और एक होता है indirect. Okay, direct and indirect. Direct means क्या हो गया यहाँ पे, जब किसी के कही हुई बात को हम लोग बिना किसी चेंज के नरेट कर देते हैं तो वो हो गया डायरेक्ट में आ गया। इनडायरेक्ट नरेशन यानी कि indirectspeech मतलब होता है किसी के कही हुई बातों में हम लोग कुछ चेंज करके फिर बोलते हैं, यानी कि किसी का कहा हुआ स्पीच को हम लोग अपने शब्दों में बोलेंगे तो वो हो गया हम लोग का indirectspeech. अगर हम दोनों का एग्जाम्पल देखें तो थोड़ा सा सबसे पहले डायरेक्ट का देखते हैं। तो डायरेक्ट का एग्जाम्पल है the teacher said the principal is going away. Okay, ये जो है ये directspeech का एग्जाम्पल है। directspeech यहाँ पे कोट कर दिया गया है, कोट यानी कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में है स्पीच। ठीक है, तो ये जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में स्पीच है इसको क्या हम लोग बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम लोग रिपोर्टेड स्पीच। ओके, और इसका क्या नाम है, इसका नाम है रिपोर्टिंग वर्ब। ओके, और जब भी रिपोर्टिंग वर्ब रहता है उसके बाद एक कॉमा रहता है हमेशा, ये directspeech में रूल है कुछ। अ, पहला तो ये कि, अ, रिपोर्टिंग वर्ब के बाद कॉमा रहेगा, दूसरा ये कि रिपोर्टिंग स्पीच जो है वो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में रहेगा। और अगर हम इनडायरेक्ट का एक एग्जाम्पल देखने जाए, indirectspeech का एक एग्जाम्पल देखें तो my brother said that he was laborious, ये हो गया। ये जो है indirectspeech में है क्योंकि इसमें हम कुछ चेंजेस ले आए हैं। यहाँ पे दैट का यूज़ कर दिए हम कि मेरे ब्रदर ने कहा कि वो बहुत ज़्यादा मेहनती है, तो इसमें हम लोग, आ, किसी दूसरे के बात को कही हुई बातों को अपने शब्दों में हम बोल रहे हैं, तो ये हो गया indirectspeech का एग्जाम्पल। ओके, यहाँ पे क्या-क्या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। यहाँ पे किसी भी तरह का कॉमा नहीं लगेगा सैड के बाद, किसी भी तरह का कॉमा नहीं लगेगा, और ना ही रिपोर्टेड स्पीच जो है ये यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा, कॉमा का भी यूज़ नहीं होगा। ओके, तो ये है indirectspeech. और यहाँ पे नहीं नहीं, पहले आ, पहले इतना कर लो, उसके बाद हम जब बता रहे होंगे तो बताएंगे। ये तो ये रहा, ठीक है, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक पॉइंट टू बी नोटेड है कि note said is called the reporting verb, बता दिया मैंने, और जो विद इन द इन्वर्टेड कॉमा वो है रिपोर्टिंग स्पीच। ये बातें हमेशा याद रखनी है। और directspeech में रिपोर्टेड स्पीच जब भी स्टार्ट होता है तो कैपिटल से स्टार्ट होता है, ओके, एक लेटर जो है कैपिटल होना चाहिए स्टार्टिंग वाला, और बट उसके ठीक उल्टा होता है। इनडायरेक्ट में ही जो है वो रिपोर्टिंग स्पीच का पहला जो सब्जेक्ट है या पहला शब्द है जिसका लेटर जो है स्मॉल में ही रहेगा, ना कि कैपिटल में हो जाएगा। एक पॉइंट नोट करने वाला है कि indirectspeech में जो रिपोर्टेड स्पीच रहता है उसमें हम लोग एक दैट लगाते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि रिपोर्टेड स्पीच जो है उसको इंट्रोड्यूस कैसे करेंगे, एक कंजक्शन के द्वारा, वो है दैट। ओके, इन्वर्टेड कॉमा हट रहा है तो यहाँ पे डैट लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं कि indirectspeech, indirectspeech में क्या होगा, reported speech is introduced by the conjunction, conjunction का क्या नाम है, दैट। हमेशा indirectspeech में कहीं भी अगर डैट रहता है तो समझ आएंगे कि this is said in the indirect speech. अब सीखते हैं एक एग्जांपल लेकर कि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कैसे कैसे चेंज करेंगे। तो एक Sentence है, Reena said comma inverted comma she is beautiful. This is a sentence जो कि किस में है, इन सॉरी directspeech में है ये, है ना, directspeech में। अब इसको इनडायरेक्ट में चेंज करना है, राइट। तो इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे, Reena said that she was beautiful. ये किस में है, ये हम लोग का इनडायरेक्ट में है, indirectspeech में है, है ना। What are the changes occurs while changing from direct to indirect? Changes ये है कि जब भी रिपोर्टिंग वर्ब जो है वो पास्ट में रहता है तो जो रिपोर्टिंग स्पीच रहेगा वो भी हम लोग का पास्ट में ही चेंज हो जाएगा। ओके, डायरेक्ट जब हम लोग Sentence जब डायरेक्ट में था उस समय क्या था, रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब कौन है, सेड है। ओके, जो कि किस में है, पास्ट में है। और जब हम लोग रिपोर्टिंग स्पीच के तरफ आ जाते हैं जो कि जिसमें जो वर्ब है वो कौन है, इज है, राइट, इज है। तो ये किसमें है, प्रेजेंट में है, हाँ प्रेजेंट में है। लेकिन जब हम लोग इसको इनडायरेक्ट में लेके चलते हैं, जब इनडायरेक्ट में लेके चलते हैं तो ये सेड तो सेड ही रहेगा, no change in the said, but said के अनुसार जो है इसका वर्ब जो है चेंज हो जाएगा। सेड अगर पास्ट में है तो इसको भी हम लोग पास्ट में ही चेंज कर देंगे, इसको पास्ट में चेंज कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वाज। इसका पास्ट चेंज होता है वाज। ओके, इज जो है पहले ही बता दिए हम लोग, इससे पहले अगर आप लोग नहीं देखे होंगे तो ऑक्सिलरी वर्ब को मैंने, अ, टेंस वॉइस चेंज में बहुत अच्छे से क्लियर किया है, आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी मैं, उसको जाकर जल्द से देख लीजिएगा। और इज जो है ऑक्सिलरी वर्ब है और प्रेजेंट में, लेकिन तो उसका अगर हम लोग पास्ट में चेंज कर देते हैं तो वो, अ, वाज हो जाता है। ये भी एक ऑक्सिलरी वर्ब है but in the past form. Okay, समझ गए कि indirectspeech में रिपोर्टिंग वर्ब जो भी रहेगा उसके अनुसार हम लोग का जो वर्ब है जो रिपोर्टिंग स्पीच में रहता है वो उसी के अनुसार चेंज होता है, यानी कि इज ना लगकर वाज लगेगा। ओके, तो ये रहा। और साथ ही साथ यहाँ पे एक दैट इंक्लूड होगा, क्योंकि जब भी हम लोग अगर हिंदी में बोलते हैं, चलिए हिंदी में बोलते हैं एक बार देखते हैं। Reena said she is beautiful, एक लड़की है रीना आई, बोले कि स-, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। ओके, तो इसको हम लोग किसी तीसरे को बोलना है ये बात, तो कैसे बोलेंगे कि रीना बोल रही थी कि वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल थी। ओके, तो रीना सेड that, that मतलब कि she was beautiful. Reporting verb को एक बार देख लीजिए, जिस वर्ब के द्वारा आगे आने वाली कथन की सूचना प्राप्त होती है उसे रिपोर्टिंग वर्ब बोलेंगे। यानी कि रिपोर्टिंग वर्ब तो ये है, तो इसको जब भी कोई बोलता है तो ऐसा समझ में आता है कि हाँ इसके बाद वो कुछ ना कुछ बोलेगा, इसके बाद में वो कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन देगा, इसके बाद कुछ ना कुछ कथन आएगा, तो उसको हम लोग रिपोर्टिंग वर्ब बोलेंगे। इसके बाद ही हम लोग का एक ठो जो है कथन आने वाला रहता है या सूचना आने वाला रहता है। ओके, तो वर्ब जो है हम लोग को एक तरह का रिपोर्ट इंडिकेट करता है कि आखिर, अ, रिपोर्टेड स्पीच में बोला क्या जा रहा है। तो अब, अ, कुछ रूल्स देख लेते हैं। Rules for changing speech. Speech में चेंज करते समय दो ठो रूल ही अभी तक हम लोग देखे हैं कि एक ठो दैट लग जाएगा और एक ठो ये कि जो रिपोर्टेड वर्ब है उसके अनुसार यहाँ का वर्ब जो है चेंज होगा। लेकिन सब्जेक्ट को कैसे चेंज करना है और अदर थिंग वो सब कैसे करेंगे तो वो हम बताते हैं। सबसे पहला नंबर में इन्वर्टेड कॉमा के भीतर जो भी फर्स्ट पर्सन, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमा के भीतर, ये रहा इन्वर्टेड कॉमा, इसके भीतर जो भी फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन में अगर आता है, जैसे कि फर्स्ट पर्सन में कौन कौन आता है बता देते हैं। वॉइस चेंज में फर्स्ट पर्सन को बहुत अच्छे से डिक्लेयर कर दिए हैं और अच्छा से समझाए भी हैं, तो अगर आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी मैं, उसको जाकर आप लोग देख लीजिए, कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आवर, मी, अस, जब भी फर्स्ट पर्सन में कोई भी आता है सब्जेक्ट तो उसको कौन कौन सा आता है, I, my, we, our, me, us, ये सब जो है फर्स्ट पर्सन का है, ठीक है, सब्जेक्ट है। तो ये जो है, अ, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में रहेगा, तो ये चेंज कैसे होगा जब हम लोग इसको इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तब ये जो है सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा, ठीक है, सब्जेक्ट के अनुसार।
चेंज होगा,
হ্যালো
हमेशा सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। ओके, फर्स्ट पर्सन में।
হ্যাঁ ফোনটা কেটে গেছিলো।
जैसे कि एक एग्जांपल देते हैं तभी समझ में आ जाएगा कि कैसे ये सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। एग्जाम्पल है, Shyam told me I shall do my work. Okay, तो हम लोग किसके बारे में बात कर रहे थे? इन्वर्टेड कॉमा के भीतर जो फर्स्ट पर्सन है यानी कि आई के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। ठीक है, ये किसके अनुसार चेंज होगा? रिपोर्टिंग वर्ब में जो सब्जेक्ट है, कौन है reporting verb? This is the reporting verb, right, बता दिए हैं। ये हम लोग का जो है रिपोर्टिंग वर्ब है, इसका कौन है सब्जेक्ट? ये है। तो ये जो है किसके अनुसार चेंज होगा? श्याम के अनुसार चेंज होगा। ओके, तो चेंज करते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग इसका इनडायरेक्ट में लेके जाते हैं तो श्याम टोल्ड मी दैट तो लगेगा ही क्योंकि इनडायरेक्ट में चेंज करते समय दैट लगता ही है, और आई को चेंज करेंगे इसके अनुसार। तो श्याम कौन है? एक बॉय है, एक मेल है। ओके, तो मेल के लिए जब भी लगता है तो क्या लगता है? यूज ही होता है मेल के लिए। अगर यहाँ पे कोई गर्ल रहती गीता, तो यहाँ पे हम लोग शी यूज करते, लेकिन श्याम है तो यहाँ पे ही यूज किए हैं, तो he would do his work. अब यहाँ पे वुड कैसे लगा ये तो हम बता ही दिए हैं। ये जो है फ्यूचर टेंस में है, राइट, फ्यूचर, अ, टेंस में इसका सेल का यूज होता है। तो हम लोग जब टोल्ड है यानी कि पास्ट है, जब भी हम बोला है पास्ट रिपोर्टिंग वर्ब जो है वो अगर पास्ट में रहेगा तो ये जो है ये वाला चीज़, अ, मतलब वर्ब जो होता है इसका हेल्पिंग वर्ब वो चेंज हो जाता है। किसमें? ये भी पास्ट के दौरान ही आता है। तो वुड को भी हम लोग पास्ट के लिए यूज़ करते हैं, राइट। अब एक बात बताते हैं, Shyam told me I shall do my work. Shyam है वो बोल रहा है मैं अपना काम करूँगा। तो अगर हम इसी Sentence को किसी और को बोलने जाए, किसी तीसरे पर्सन को बोलने जाए, कैसे बोलेंगे कि श्याम ने कहा मुझे कि वह अपना काम कर लेगा। वह अपना यानी कि हिज वर्क, वो अपना काम, यहाँ पे हर वर्क नहीं लगेगा या फिर माई वर्क भी नहीं लगेगा। माई वर्क मतलब तो मेरा काम हो गया, हिज वर्क लगेगा कि वह अपना काम, वो लड़का है तो अपना काम हिज वर्क, वह अपना काम कर लेगा। ठीक है, तो ये हुआ एग्जाम्पल नंबर वन। अब एग्जाम्पल नंबर टू देख लेते हैं एक ठो, तो आइडिया क्लियर हो जाएंगे। They said we want to go Agra. उन लोगों ने कहा कि हम लोग आगरा जाना चाहते हैं। तो यहाँ पे क्या चेंजेस होंगे? जो ये हम लोग का फर्स्ट पर्सन में सब्जेक्ट है रिपोर्टिंग स्पीच में, वो जो है दे के अनुसार, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। They said that वी मतलब कौन? उन लोगों ने कहा कि हम लोग आज आगरा जाएंगे। ओके, ये एक मीनिंग हो रहा है, ठीक है, डायरेक्ट में। उन लोगों ने कहा हम लोग आज आगरा जाएंगे, और अगर हम इसी बात को किसी तीसरे को बोलने जाए तो कैसे बोलेंगे? उन लोगों ने कहा कि वो लोग आज जो है आगरा जाएगा, वो लोग यहाँ पे आ रहा है। हम लोग जब किसी तीसरे को बोलेंगे ये Sentence तो उसमें हम लोग हम लोग यूज़ नहीं करेंगे, we use नहीं करेंगे, क्या यूज़ करेंगे? वे लोग, वे लोग आज आगरा जाएंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? They wanted to go Agra, ठीक है। This is a change in the indirect form. देखो, जब भी हम लोग कभी किसी इंग्लिश से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, सबसे पहले उसको हम लोग हिंदी में चेंज कर लेते हैं ना, तो माइंड बहुत जल्दी ले लेता है, क्योंकि हिंदी जो हम लोग का मदर टंग है तो ईजिली कवर हो जाता है। जैसे यहाँ पे बता रहे थे, they said we want to go to Agra, वो लोगों ने कहा कि हम लोग आगरा जाएंगे। इसी बात को हम किसी तीसरे को बोलने जाए हम अगर, तो क्या बोलेंगे? उन लोगों ने कहा कि वे लोग आगरा जाएंगे। यहाँ पे वांटेड हो गया क्योंकि ये पास्ट में है तो इसको भी पास्ट में होना चाहिए, ये प्रेजेंट में है ना, इसके अनुसार ये जो है वर्ब जो है चेंज, रिपोर्टिंग वर्ब के अनुसार रिपोर्टिंग स्पीच का जो वर्ब है वो चेंज होता है। तो ये हो गया wanted to go Agra. To के बाद गो को हम लोग वेंट नहीं कर देंगे, क्यों? क्योंकि टू के बाद हमेशा वर्ब का वन फॉर्म यूज होता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जो होता है वो यूज होता है टू के बाद, इसलिए टू गो आगरा। ओके, तो I hope you get it. अब जो है रूल नंबर टू आता है। रूल नंबर टू क्या है? यदि इन्वर्टेड कॉमा के भीतर सेकेंड पर्सन रहता है, सेकेंड पर्सन यानी कि अब तो आगे फर्स्ट पर्सन हो सकता है, फर्स्ट पर्सन में कैसे डील करेंगे बता दिया। अब सेकेंड पर्सन अगर आता है यू या फिर योर, यू और योर ये दोनों जो है सेकेंड पर्सन है, तो वह रिपोर्टिंग वर्ब जो है ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। कैसे चेंज होगा? Reporting verb, reporting verb object के अनुसार चेंज होगा, राइट। जैसे वन एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल नंबर वन, दे नहीं नहीं, Rohit told me you should do your work, ठीक है, ये रहा। तो यहाँ पे किसको किसको चेंज करेंगे जब इनडायरेक्ट में जाएंगे, तो यू को एक तो चेंज करेंगे और दूसरा योर को चेंज करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये दोनों जो है हम पहले ही बता दिए, ये दोनों सेकंड पर्सन में आ रहा है, तो इनडायरेक्ट जाते समय इसको जो है रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार ही चेंज करें। तो देखो क्या, देखिए क्या होता है इसका इनडायरेक्ट में। तो Rohit told me that I should do my work. Okay, तो यहाँ पे जो है ऑब्जेक्ट अनुसार चेंज है। ऑब्जेक्ट अनुसार कहने का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब कौन है, ये रहा, है ना, और रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट कौन है, रोहित, लेकिन हम लोगों का काम किसका है, ऑब्जेक्ट का, तो रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट है मी। ओके, और you should do your work, तो इन दोनों में चेंजेस होंगे, पता चल गया। एक मिनट, सबसे पहले ये देख लेते हैं कि हिंदी में कैसे होता है। रोहित टोल्ड मी, रोहित ने मुझे कहा कि तुम्हें तुम्हारा काम करना चाहिए। तो अगर हम इसको किसी और को बोलने चाह, बोलना जाए, किसी और को, तीसरे पर्सन को, क्या बोलेंगे हम लोग? रोहित ने मुझे कहा कि मुझे अपना काम करना चाहिए, तो आई एंड माई, मुझे अपना काम करना चाहिए। हिंदी में ही ले लो ना, Rohit told me you should do your work, Rohit ने कहा कि मुझे अपना काम करना चाहिए ना, तो ये ऐसे ही चेंज होगा। रोहित तो अपने तरफ से यू ही लगाएगा ना, कोई आदमी है फर्स्ट, अ, फ-, बोल रहा है तो यू लगाएगा, और हम लोग जब मी में लेंगे तो आई लगाएंगे और माई लगाएंगे। अब, अ, रूल्स फॉर चेंजिंग स्पीच में जो है लास्ट रूल देख लेते हैं। इन्वर्टेड कॉमा के भीतर जब भी थर्ड पर्सन रहता है, थर्ड पर्सन, तो चेंजेस क्या क्या, अ, थर्ड पर्सन कौन कौन होता है, he, him, her, it, them, she etcetera, ये सब जो है थर्ड पर्सन है। थर्ड, हम लोग पहले, हम पहले ही बता दिए हैं पहले वाले वीडियो में, अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो डिस्क्रिप्शन लिंक दे देंगे, जाके आप लोग देख लीजिएगा उसे कि फर्स्ट पर्सन मतलब वो जो बोलता है, सेकंड पर्सन मीन्स वो जो सुन रहा है, और थर्ड पर्सन मीन्स जिसके बारे में हम लोग बात करते हैं या बात कर रहे हैं। तो इसमें जो है थर्ड पर्सन कभी भी अगर रहे तो उसमें नो चेंज रहता है, कोई भी चेंज नहीं होगा। जैसे कि हम एग्जाम्पल वन देते हैं, Sita told me she will do her work. Okay, तो इसमें चेंजेस जो है इसमें आएंगे और इसमें आएंगे। क्या चेंज होगा इसका इनडायरेक्ट में? Sita told me that she would, will का वुड कैसे हुआ बता ही दिया है क्योंकि ये पास्ट में है तो इसका रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब भी पास्ट में ही होना चाहिए। विल का पास्ट फॉर्म क्या होता है, वुड होता है। डू हर वर्क, यहाँ पे इन दोनों में चेंज लाने का बात था, ओके, लेकिन क्या चेंज हुआ कुछ? नो, नो चेंज। क्यों? क्योंकि जो रिपोर्टिंग स्पीच में हम लोग का जो फर्स्ट, अ, सब्जेक्ट जो है वो किस में है, थर्ड पर्सन में है। तो क्या बोल रहा है, थर्ड पर्सन जब भी रहेगा तो नो चेंज। यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं जब भी थर्ड पर्सन रहेगा तो नो चेंज, किसी भी तरह का चेंज नहीं करेंगे इन द इनडायरेक्ट indirectspeech में किसी भी तरह का चेंज नहीं होगा, इसीलिए यहाँ पे हो गया Sita told me that she would do her work. अगर हम लोग हिंदी में बोलते हैं तो सीता ने मुझे कहा कि वह अपना काम करेगी, तो अगर हम यही बात किसी और को भी बोलने जाए ऐसे ही होगा, सीता टोल्ड मी दैट वो अपना काम कर लेगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। नरेशन के कुछ और रूल्स को मैं दूसरे वीडियो में लेके आऊँगी। मैं अगर आप लोगों को ये, अ, नरेशन का कंटेंट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ नए नए अपडेट्स पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching.